Hello everyone, welcome back to Tayari Online. मैं हूं सुधा। आज के वीडियो में हम जानेंगे 13 March 2021 के Daily Current Affairs एमसीक्यू के बारे में और साथ ही जानेंगे इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को आप एंड तक देखें, बीच में स्किप बिल्कुल ना करें, क्योंकि बीच-बीच में आपसे कई क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो आप उन क्वेश्चंस का आंसर हमें कमेंट में अवश्य दें। GK current affairs and latest updates के लिए Tayari Online को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। देखते हैं पहला प्रश्न। तो यहाँ देखिए, पहला प्रश्न हमारा है, federation of all India traders ने हाल ही में कौन सा वेंडर मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो देखिए, confederation of all India traders ने लॉन्च किया है Bharat e market. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब आपको बता दिया जाए भारत ई मार्केट के बारे में कि भारत ई मार्केट क्या है। तो देखिए, भारत ई मार्केट जो है वह अमेजन और फ्लिपकार्ट की तरह ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल है। क्या है? ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल है, जिसे 8 करोड़ व्यापारियों के संगठन ने vendor mobile application Bharat e market को दिल्ली में लॉन्च किया है। तो देखिए, आपको यह भी याद रखना होगा कि यह पूरी तरह से देसी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। भारत ई मार्केट क्या है? भारत ई मार्केट जो है यह पूरी तरह से देसी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म के मोबाइल ऐप को CAIT ने शुद्ध रूप से भारतीय ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बताया है, जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के वोकल फॉर लोकल विजन पर आधारित है। यह भी याद रखना है, यह किस पर आधारित है? तो देखिए, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के वोकल फॉर लोकल विजन पर, ठीक है, वोकल फॉर लोकल विजन पर यह आधारित है। तो यह भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि भारत ई मार्केट जो है वह प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के किस विजन पे आधारित है? तो देखिए, यह आधारित है वोकल फॉर लोकल पर। देखिए, इस पोर्टल पर व्यापारी से व्यापारी और व्यापारी से उपभोक्ता अपना माल बेच और खरीद सकेंगे। और साथ ही ई दुकान खोलने के लिए हर व्यक्ति को मोबाइल ऐप के जरिए ही सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। चलिए और भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखें इससे रिलेटेड। तो यहाँ देखिए, confederation of all India traders ने हाल ही में एक vendor mobile app Bharat e market launch किया है, जो कि पूरी तरह से स्वदेशी है। कैट के मुताबिक इस ऐप से देश के करीब 8 करोड़ व्यापारियों को एक समान प्लेटफॉर्म मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इंश्योरेंस रेगुलेटर इरडा ने हाल ही में किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी पर 1 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो देखिए, इरडा ने जुर्माना लगाया है Chola M S general insurance company limited पर। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें। तो यहाँ देखिए, इंश्योरेंस रेगुलेटर इरडा ने हाल ही में Chola MS general insurance company limited पर motor insurance service provider MISP से जुड़े गाइडलाइंस के उल्लंघन करने के आरोप में एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। तो चलिए सबसे पहले हम इरडा के बारे में जान लेते हैं। तो इरडा का फुल फॉर्म देखिए। इरडा का फुल फॉर्म है insurance regulatory and development authority. यह भारत सरकार का एक प्राधिकरण यानी एजेंसी है। इसका उद्देश्य बीमा की पॉलिसी धारकों के हितों की रक्षा करना है, बीमा उद्योग का क्रमबद्ध विनिमय, संवर्धन तथा संबंधित व आकस्मिक मामलों पर कार्य करना है। इरडा का मुख्यालय है हैदराबाद। इसकी स्थापना की गई थी 1999 में। कहाँ है इरडा का मुख्यालय? हैदराबाद। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1999 में की गई थी। चलिए अब हम चोला एमएस के बारे में जान लें। तो चोला एमएस जो है वह जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। इसकी स्थापना की गई थी 2001 में। कब की गई थी? 2001 में की गई थी। और चोला एमएस का मुख्यालय है चेन्नई। कहाँ है? तो चेन्नई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किस एसोसिएट के द्वारा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए उन्हें सम्मानित किया गया है कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट के द्वारा। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें। हाल ही में कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट के द्वारा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इस पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 2016 में हुई थी। कब हुई थी यह आपको ध्यान रखना है। कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट पुरस्कार की शुरुआत की गई थी 2016 में। यह पुरस्कार वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण के विषय के प्रति समर्पित नेतृत्व का सम्मान करने के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर के assistant police commissioner Ramesh Narang का हाल ही में निधन हो गया? तो यहाँ देखिए पुलिस कमिश्नर रमेश नारंग कहाँ के पुलिस कमिश्नर थे? तो वो थे मुंबई के। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। हाल ही में उनका निधन हो गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए, मुंबई के assistant police commissioner Ramesh Narang का हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने अपने कार्यकाल में एशिया की सबसे बड़ी स्लम बस्ती धारावी में कोरोना को कंट्रोल करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। तो देखिए पुलिस कमिश्नर रमेश नारंग को इसलिए हमेशा याद रखा जाएगा कि उन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान एशिया की सबसे बड़ी स्लम बस्ती कहाँ है? मुंबई में है। क्या नाम है? धारावी। ठीक है, वहां पर उन्होंने क्या किया था? कोरोना को कंट्रोल करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 मार्च को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिए 12 मार्च को विश्व भर में मनाया जाता है साइबर सेंसरशिप के खिलाफ विश्व दिवस। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। साइबर सेंसरशिप के बारे में बता दिया जाए तो साइबर सेंसरशिप का कार्य होता है इंटरनेट पर जो भी चीज़ें डाली जाती हैं उस पर कंट्रोल करना या नियंत्रण लगाना। इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए, 12 मार्च को विश्व भर में साइबर सेंसरशिप के खिलाफ विश्व दिवस मनाया जाता है। जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक 12 मार्च को सीरिया देश में 22 पत्रकारों और 18 इंटरनेट यूजरों को जेल की सजा हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आयुष्मान भारत योजना के तहत गोल्डन कार्ड बनाने के लिए एक अभियान शुरू किया है? तो देखिए यह अभियान जो है वह शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब हम जान लेते हैं आयुष्मान भारत योजना के बारे में। तो देखिए आयुष्मान भारत योजना को कहा जाता है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। हम इस नाम से भी इसे जानते हैं। किस नाम से? प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी इसे जाना जाता है। और साथ ही आयुष्मान भारत योजना जो है वह मोदी केयर, आप सभी ने सुना होगा, मोदी केयर के नाम से मशहूर है। वास्तव में यह योजना जो है वह देश के गरीब लोगों के लिए हेल्थ स्कीम है, जिसमें देश के 10 करोड़ परिवारों को सालाना 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा मिल रहा है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में आयुष्मान भारत योजना के तहत गोल्डन कार्ड बनाने के लिए एक अभियान शुरू किया है, जिसका उद्देश्य पूर्व राज्य में योजना के बारे में जागरूकता फैलाना और लाभार्थियों, विशेष रूप से ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सक्षम बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना महामारी से लोगों को बचाने के लिए किस देश ने हाल ही में अपने पहले बड़े टीकाकरण क्लिनिक का उद्घाटन किया है? तो देखिए यह उद्घाटन किया गया है न्यूजीलैंड के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। किसके द्वारा किया गया है? तो यह किया गया है न्यूजीलैंड के द्वारा। चलिए हम न्यूजीलैंड के बारे में जान लें। न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन। यहाँ मैं लिख देती हूँ ताकि आपको याद रहे, वेलिंगटन न्यूजीलैंड की राजधानी है। सबसे बड़ा शहर है ऑकलैंड। न्यूजीलैंड के गवर्नर जनरल हैं डेम पैट्सी रेड्डी और प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा अर्डर्न। कौन है? तो मैं यहाँ नाम लिख देती हूँ, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा अर्डन, ठीक है। न्यूजीलैंड ने हाल ही में कोरोना महामारी से लोगों को बचाने के लिए अपने पहले बड़े टीकाकरण क्लिनिक का उद्घाटन किया, जो कि दक्षिण ऑकलैंड में खोला गया था और यह शुरू में सीमा कार्यकर्ताओं के घर के सदस्यों को लक्षित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने हाल ही में अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया है? तो देखिए, अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास जो है वह शुरू किया है फ्रांस ने। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। किसने शुरू किया है? फ्रांस ने शुरू किया है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। फ्रांस ने हाल ही में पृथ्वी की कक्षा में अपने उपग्रहों के साथ साथ अन्य रक्षा उपकरणों पर हमला करने की क्षमता का परीक्षण करने के लिए अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया है। तो ध्यान रखिएगा, अपना पहला सैन्य अभ्यास किस देश ने अंतरिक्ष में शुरू किया है? तो वह देश है फ्रांस। यह वर्ष 1965 के पहले फ्रांसीसी उपग्रह की याद में एस्टर एक्स नाम से तैयार किया गया है। किस नाम से तैयार किया गया है? तो एस्टर एक्स के नाम से इसे तैयार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय ने फार्मास्यूटिकल्स के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? तो देखिए, उन्होंने मंजूरी दी है पीएलआई को। किस योजना को मंजूरी दी है? पीएलआई योजना को मंजूरी दी है। पीएलआई योजना कहने का अर्थ है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना को मंजूरी दी गई है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें। रसायन और उर्वरक मंत्रालय ने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के तहत महत्वपूर्ण स्टार्टिंग मटेरियल्स, ड्रग इंटरमीडिएट और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स को बढ़ावा देने के लिए मंजूरी दे दी है। अब फार्मा सेक्टर में पीएलआई को देखिए तो सरकार ने फार्मास्यूटिकल्स के लिए 15,000 करोड़ रुपए की पीएलआई योजना को बढ़ावा दिया है। आयात को कम करने और घरेलू उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए यह कदम उठाया गया। वर्तमान में भारतीय दवा उद्योग 40 डॉलर बिलियन का है और वैश्विक बाजार में इसका योगदान लगभग 3.5% है। लेकिन हाई एंड पेटेंट दवाओं अभी भी आयात किया जाता है। फार्मास्यूटिकल्स को पीएलआई योजना का विस्तार इसे विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बना देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, क्वाड नेताओं का पहला वर्चुअल शिखर सम्मेलन कब हुआ? तो देखिए, क्वाड नेताओं का पहला वर्चुअल शिखर सम्मेलन 12 मार्च को हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वाड के बारे में जान लें तो क्वाड क्या है? क्वाड जो है वह एक चतुर्भुज सुरक्षा संवाद है। आपको याद रखना है, क्वाड है चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, जिसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो देखिए उसमें शामिल है अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत।
और क्वाड जो है एक अनौपचारिक रणनीति मंच है जो कि सदस्य देशों के बीच अर्धनियमित शिखर सम्मेलन, सूचना आदान प्रदान और सैन्य अभ्यास द्वारा बनाए रखा जाता है। क्वाड की शुरुआत की गई थी 2007 में। कब की गई थी? 2007 में की गई थी। 2007 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने अमेरिका के उपराष्ट्रपति डिक चेनी, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री जॉन हार्डबर्ड और भारत के प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह के सहयोग से क्वाड की स्थापना 2007 में की गई है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे आप याद रखें। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन, जापान के प्रधानमंत्री योशिहिडे सुगा और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने क्वाड के पहले नेताओं के शिखर सम्मेलन में भाग लिया। यह शिखर सम्मेलन वर्चुअली 12 मार्च 2021 को हुआ। इससे रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए तो क्वाड नेता उन क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर चर्चा करेंगे जो साझा हित के हैं। वे स्वतंत्र, खुले और समावेशी हिंद प्रशांत क्षेत्र को बनाए रखने के लिए सहयोग के कई व्यवहारिक क्षेत्रों पर अपने विचार का आदान प्रदान करेंगे। इस वर्चुअल समिट में देशों को लचीली आपूर्ति श्रृंखलाओं, समुद्री सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन और उभरती और महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों जैसे समकालीन चुनौतियों पर अपने विचार का आदान प्रदान करने का अवसर मिलेगा। Daily current affairs एमसीक्यू का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो में बताए जाने वाले सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें ताकि Current Affairs से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर उनसे पूछा जाए तो वह उसका आंसर अवश्य दें। आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। आप सभी का धन्यवाद।